ये है नासा का अंतरिक्षयान कसीनी, जो पिछले कई सालों से शनि ग्रह का अध्ययन कर रहा है। कुछ समय से वो शनि के एक चाँद एनसेलेडस के बारे में जानकारी जुटा रहा है। उस चाँद की बर्फीली चादर के नीचे गहरा समुद्र है और सतह पर पानी के फव्वारे हैं। वैज्ञानिक मानते हैं कि इस समुद्र के तल पर पृथ्वी जैसे हाइड्रोथर्मल वेंट हैं, जो कि हाइड्रोजन बनाते हैं।
This is a very significant finding because.
ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, क्योंकि एनसेलेडस के समुद्र में रह रहे किसी भी जीवाणु के लिए हाइड्रोजन केमिकल एनर्जी का स्रोत हो सकती है और कसीनी टीम की अब तक की ये सबसे बड़ी खोज है।
कसीनी बहुत जल्द इस ग्रह के छल्ले को पार कर शनि के चक्कर लगाएगा, जिससे शनि, उसके छल्ले और उसके वातावरण को काफी पास से देखा जा सकेगा। नब्बे के दशक में बना ये यान कुछ ही महीने शनि के चक्कर लगाएगा और फिर खुद ही खत्म हो जाएगा। वैज्ञानिक सुनिश्चित करना चाहते हैं कि अंतरिक्ष यान शनि के चाँद एनसेलेडस में न गिरे। भविष्य का मिशन इस बात का पता लगाएगा कि क्या सच में शनि पर जीवन संभव है या नहीं।